हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो आज इस वीडियो में गेहूं के बीज लेकर आए हुए हैं और अच्छी कंपनी का gehun ka Bij है, तो इसके बारे में जानकारी देंगे, कौन सा गेहूं का रोपाई करते हैं और कौन सा गेहूं का बुआई करेंगे जिससे आपको लाभ देखने को मिलेगा। तो हेलो किसान भाइयों, नमस्कार आप सभी का। तो जैसा कि आज स्टनर का बीज लेके आए हैं, स्टनर का बीज बहुत से किसान भाई हैं जो जानते हैं स्टनर का बीज कैसा होता है और तो इसकी कौन सी कंपनियां बनाती हैं, कौन सी कंपनी का सबसे अच्छा बीज होता है। और क्योंकि आप चाहे आपके पास ज़्यादा खेती हो चाहे कम खेती हो, बीज का जब तक चुनाव नहीं करेंगे तब तक आपको अच्छी फसल देखने को नहीं मिलेगी। जब अच्छे बीज का चुनाव किया जाता है तभी खेतों में अच्छी फसल देखने को मिलती है, जिससे आपका मार्केट में नाम होगा, आपके गांव घर में नाम होता है। इसीलिए इस वीडियो में बने रहिए, इसमें जानने के लिए स्टनर का कौन सा गेहूं यूज किया जाए और कैसे यूज किया जाए, कि कैसे बुआई की जाए जिससे आपको लाभ हो। तो Goodwill का जो स्टनर गेहूं आता है वह बहुत अच्छा होता है और उसकी बात की जाए इससे उसकी बालियां भी अच्छी होती हैं, अच्छा गेहूं इसमें पैदावार देखने को मिलता है, अच्छे भूसे मिलते हैं, सब कुछ उसमें अच्छा देखने को मिलता है। तो Goodwill Tunner गेहूं का पर एकड़ में कितना बुआई करना चाहिए, 32 से 34 किलो पर एकड़ में इसका बुआई किया जाता है या उपरयुक्त माना जाता है। और इसकी बुआई करने के बाद कम पानी भी लगते हैं, दो, दो पानी, बहुत से गेहूं ऐसे होते हैं जिसमें 2 से 3 पानियों का सिंचाई करना पड़ता है, परंतु इसे अगर आप 2 ही पानियों का सिंचाई कर देते हैं तो आपको गेहूं अच्छा प्राप्त हो जाता है, मोटे दाने मिलते हैं। तो जब गेहूं का बुआई किया जाता है तो उसके बीज से कितने फुटाव होते हैं, कितने कल्ले निकलते हैं, इसके बारे में भी जानकारी होना चाहिए, क्योंकि इस गेहूं के बीज से 10 से 12 ही कल्ले निकलते हैं, क्योंकि इसका बुआई मैंने भी किया था, 10 से 12 ही कल्ले निकलते हैं। तो 10-12 कल्ले निकलने वाले गेहूं भी अच्छे होते हैं, क्योंकि और इसकी बात की जाए, इसकी पौधे की लंबाई की बात की जाए, यही इसका होता है 90 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर इसका पौधे की लंबाई होती है और यह लगभग 120 दिन से 130 दिन के अंदर पककर तैयार हो जाता है। और पूरी तरह इसकी बालियों में गेहूं की, जैसे बालियां जब निकलती हैं उसमें गेहूं कितना आता है, एक बाली में गेहूं कितना आता है, इसकी मात्रा भी हमने गिनाव किया था गेहूं का। तो इसमें 70 से 75 गेहूं एक बाली में बैठती है, जिससे आपको अधिक उपज देखने को मिलता है। और कम सिंचाई के साथ जब इतनी उपज देखने को मिलती है तो बहुत अच्छा गेहूं माना जाता है, क्योंकि कुछ, कुछ खेत ऐसी जगह होते हैं जहां पानी की सुविधा कम होती है, तो ऐसे सिचुएशन में इस बीज का रोपाई करें, बुआई करें, जिससे आपको अच्छा लाभ देखने को मिलेगा, क्योंकि 27 से 28 कुंटल प्रति एकड़ इसका पैदावार देखा गया है।